आज हम एक फ्रूट डिजाइन में मिठाई बना के त्यार करेंगे आप देख सकते हैं यह सीता फल या कस्टा डापल बहुत सारे डिजाइन में फ्रूट सुईट बनता है आज हम काजू की पेस्ट से इसको बना के त्यार करेंगे जिस तरीके से काजू कठली बनता है उसी त मिठाई के लिए जो काजू यूज होता है वो हमेसा आच्छा क्वालिटी वाला काजू नर्च होता है इसमें हम पेस्ट करके भी बना सकते काजू कटली जैसे बनाते उस तरीके से नहीं तो इसका पाउडर बना के भी हम बना सकते स्वीट आज हम काजू नर्च का पाउडर उसमें सुइच बना के त्यार करेंगे, चोटा बला ब्लेंडर की जल ले लेंगे, जिसमें नॉर्माली हम मसाला बगेरा पीशते हैं, उसमें हम काजु को ले लेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके 3-4 बार में काजु को हम ब्लेंड करके त्यार करेंगे, बहुत जादा नहीं ल पाउडर बनाना है मिठाई के लिए अगर बारी किसे नहीं बना सकते या थोड़ा भी दरदरा उसमें रहता है तो चन्नी में उसको चान के फिर यूज करना है लेकिन ये प्रपरली अभी बन चुका है पाउडर इसको हम यूज करेंगे एक प्यान में ले लेंगे 500 ग्राम सक जितने क्वांटिटी में हम लेंगे काजु नर्स उसकी हिसाब से सक्कर लेना है सेम क्वांटिटी में दालाए अभी और दाइसो ग्राम ले लेंगे टोटल आधा किलो सक्कर आधा किलो सक्कर में डालेंगे 220 ग्रम पानी जितना हम सुगर लेंगे उसका आधा क्वांटिट से सुईट आच्छे से बाइंडिंग नहीं होगा बीच बीच में इसको मिलाते हुए हम सुगर शिरप बनाएंगे काजुनट की मिठाई के लिए हमको एक तार वाला कंसिस्टांची में सुगर शिरप चाहिए तो थोड़ा सा टाइम लगता है फ्लेम को मैंने अभी हाई रख भूल चुका है हाथ में लेके थोड़ा सा चेक करेंगे सुगर शिरप तार वाला कंसिस्टांची में नहीं आये तो और थोड़ा सा हम चासनी को उबालेंगे फिरसे एक बर चासनी को चेक करेंगे, आप देख सकते एक तार बन रहा है इधर, और ज्यादा नहीं उबालाई चासनी को, इसी टाइम हम इसमें काजुनट्स की पावडर को डाल देंगे चासनी और काजुनट की पाउडर को अच्छे से मिलाते हुए हमको कूक करना है ताकि काजुनट की पाउडर में एक भी गुटलिया ना राए फ्लेम को मैंने स्लो मिडियम में रखा है इस तरीके से लगातार मिलाते हुए जब हम कूक करेंगे दिरे दिरे काजुनर्स की पाउडर सुगर शिरफ में आच्छी तरीके से मिल जाएगा इसमें एक भी गुटलिया भी नहीं है सारी की सारी गुटलिया खुल चुका है बस इसी तरीके से स्लो मिडियम फ्लेम में हमको लगातार मिलाते जाना है मिठाई का बैटर अभी थीक हो चुका है और कड़ाई के साइड से ये निकलने लगाए ये कंसिस्टांची सही है तो अभी हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें डालेंगी 1.5 टीस्पून ग्रीन इलाईची पाउडर और एक बार आच्छे से मिला देंगे और इसको रूम टेंपरेचर में आने तक ठंडा करेंगे मिठाई वाला डो अभी रूम टेंपरेचर में आचुका है हम थोड़ा सा हाथ में गी लगा के लेंगे और इसको आच्छे से गुंद लेंगे और एक बार इसको गुंद के चिकना करेंगे ताकि इसमें हम मिठाई सेप में बना सके एक बात की ध्यान रखे अगर थोड़ा सा स्ट्रॉंग हो गया काजु बाला डो मिठाई बनाने के लिए सेप में नहीं आ रहा है तो फिर उसमें आप दो तिन बूंद गुनगुना दू दाड करके उसको और एक बार गुन लिजिए फिरो सब्ट बन जाएगा और कोई भी सेप में आप मिठाई बना सकते हैं काजु की पेस्ट से पहले हम छोटा छोटा गुला बना देंगे इस तरीके चे बहुत बड़ा नहीं लेना है पस जिस साइज का हम रोटी बनाते उसका आधा साइज का में ले रही हूं ये बहुत सारे चोटा चोटा गुला बनाना है बहुत ही चोटा चोटा जो की कंश्टाडापल की साइड में हम लगा के उसका सेप देंगे अभी हम छोटे बड़े सारे जो गुले बनाए है उसको सेप देंगे एक बड़ा बला गुला ले लेंगे और चारो तरब से छोटा चोटा गुला को इसे ही लगाते जाएंगे पास-पास करके एक तम चिपका के इस तरीक के से लगाते जाएंगे जब तक बड़ा बला गुला Gold ना हो अभि हम हातों में लेकर इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे तक कि आथे सी सारा गुला चिपक जाए और सारे चो कश्टाड आपुल को हम सेम तरीकी से बना के तियार करेंगे हातों में दो बून्द लिकुईड क्रीन फूट कलर ले लेंगे पहले हम हातों में फूट कलर को फेला के उसमें सुईट को डाल के इस तरीके से कवर करेंगे इसमें ब्रस बगरा की जोरत नहीं है इसी तरीके से ही ये सुईट बनता है अभी आप देख सकते कितनी आच्छे से एक को हमने कलर कर दिये है सारे कश्टाड आपुल को सेम तरीके से हम कलर करेंगे थोड़ा थोड़ा ग्रीन कलर लेके हातों में चारो तरफ से उसको लगा के पांच लॉंग लेके उसकी एक साइड में हम डालेंगे इस तरीके से अभी हमारा फूट डिजाइन में मिठाई बन के तैयारे इसका कलर भी कितना अच्छा है और कितना भी सुंदर है दिख रहा है यह रेसिपी आप भी एक बार इस चोहर की सीजिन में ट्राय करें रेसिपी की बारे में आपकी अनुबब कमेंट सेक्शन में सेर करें इस तरह कि बहुत सरे रेसिपीच के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और राइट साइट में जो बेल का इकन ने उसको जरूर क्लिक करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिपिकेशन आपके पास पहले पहुंच सके